ये दोस्तों, आज हम लोग जिस फोन के Unboxing करने वाले हैं वो हमारे पास है Oppo Reno 8T 5G जो कि इंडिया में लॉन्च हो चुका है। एंड इस प्राइस में देखा जाए तो इंडियन मार्केट में इसकी हाइप बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ रही है। एंड इसी फोन के आज हम लोग Unboxing करने वाले हैं। क्या कुछ Oppo ने नया पैक किया है इसमें, क्या इसमें आपको स्पेसिफिकेशन देखने को मिलते हैं एंड कुछ हाईलाइट फीचर की बात कीजिए, इसमें आपको एक सौ आठ मेगा पिक्सल का कैमरा सेंसर देखने को मिलता है एंड कर्व डिस्प्ले के साथ ये फोन आता है। तो भाई फोन बहुत ज़्यादा प्रीमियम होने वाला है। चलिए फटाफट वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। Reno 8T 5G की आपको ब्रांडिंग देखने को मिलती है एंड पीछे इसे कोई भी फीचर देखने को नहीं मिलते। रैम वेरिएंट देखेंगे तो आपको eight G B RAM one twenty eight G B के साथ ये फोन आता है। चलिए फटाफट बॉक्स कर लेते ओपन एंड रखते हैं इसको साइड में। एंड ये रखा है हमारा सेक्शन। अगर इसके अंदर देखा जाए तो इसमें आपको एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर देखने को मिलता है जिसकी क्वालिटी काफी ज्यादा मस्त सी है एंड काफी प्रीमियम आपको क्वालिटी देखने को मिलती है। व्हाइट कलर के साथ ये केस आता है एंड अगर कुछ डॉक्यूमेंट्स देखने को मिलते हैं, सिम इजेक्टर पिन का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको रखते हैं साइड में। एंड ये रखा है हमारा फोन अपने प्रोटेक्शन के साथ में, कुछ हाईलाइट फीचर भी देखने को मिलते हैं। एंड अगर लुक वाइज देखा जाए तो बहुत ही प्रीमियम देखने में पहले लुक में लग रहा है। इसको रखते हैं साइड में एंड देखते हैं बॉक्स हमें क्या कंटेंट देखने को मिलते हैं। इसमें एक एटीन what का चार्जर सपोर्ट देखने को मिलता है जो फोन को काफी तेजी से चार्ज करने में मदद करेगा। साथ में वो एक टाइप सी केबल का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इन सबको रखते हैं साइड में एंड बढ़ते हैं अपने फोन की फर्स्ट लुक की तरफ। तो अगर Reno 8T 5G के फर्स्ट लुक की बात की तो पहले कुछ हाईलाइट फीचर देखने को मिलते हैं। इसमें आपको एक वन ट्वेंटी हर्ट्ज का थ्री डी कर्व डिजाइन देखने को मिलता है। एक सौ आठ मेगापिक्सल का वो पोर्ट्रेट सेंसर के साथ ये फोन आता है। चलिए सबको रिमूव करते हैं, देखते हैं फोन की फर्स्ट लुक को। एंड देखो इसके पहले लुक की बात की तो पहले लुक में मुझे फोन काफी ज्यादा तगड़ा देखने को मिला, काफी आपको प्रीमियम क्वालिटी में देखने को मिलता है। जिसका बैक पैनल है वो काफी आपको एक मैटी फिनिश देखने को मिलता है। इन हैंड फीलिंग की बात की तो फोन काफी ज्यादा कंफर्ट है, बहुत ज्यादा फोन आपको वेटेड देखने को नहीं मिलता। वन सेवेंटी वन ग्राम के समथिंग ये फोन आता है एंड फोन बहुत ही स्लिम है। सेवन पॉइंट सेवन एम की आपको थिकनेस सपोर्ट भी देखने को मिलती है। तो भाई फोन काफी ज्यादा स्लिम है एंड बहुत ही आपको अच्छी खासी आपको इसमें कैमरा बम देखने को मिलते हैं। एंड कैमरा मॉड्यूल को जो डिजाइन किया है वो बहुत ही प्रीमियम देखने को मिलता है। एक सौ आठ मेगापिक्सल का आपको कैमरा सेंसर पे आपको एक सिंबल देखने को मिलता है। साथ में आपको एक फोर्टी एक्स का इसमें आपको माइक्रोस्कोप देखने को मिलता है जो कि बहुत ज्यादा आपको डिटेलिंग इमेज प्रोवाइड करेगा। तो भाई डिजाइन बिल्ड क्वालिटी पे जो काम किया वो काफी ज्यादा मुझे इंप्रेसिव लगा है। एंड इसका जो ये गोल्डन कलर है वो काफी ज्यादा आपको बेहतर देखने को मिलता है। एंड दो कलर में ये फोन चेंज होता है जब इस पर लाइट पड़ती है, एक गोल्डन पे होता है, एक पिंक पे आपको ज्यादा देखने को मिलता है। तो भाई कलर चेंजिंग जैसा फोन एक तरीके से देखा जाए तो हो सकता है। एंड डिजाइन बिल्ड क्वालिटी पे जो काम किया वो काफी ज्यादा आपको अच्छी खासी देखने को मिलती है। प्लास्टिक फ्रेम के साथ ये फोन आता है, पीछे का भी प्लास्टिक आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। की पोर्ट्स की बात की जाए इसमें आपको वॉल्यूम रॉकर और पावर की देखने को मिलता है। सबसे बड़ी बात इसमें इसमें आपको एक एआई ब्लास्टर का भी सपोर्ट देखने को मिलता है जो कि अब तक के Oppo के किसी भी फोन में नहीं था। चलिए फटाफट फोन कर लेते हैं बूट, इसके फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों फोन होगा हमारा बूट एंड फोन की पहले बात करेंगे डिस्प्ले क्वालिटी। तो डिस्प्ले क्वालिटी की मैं बात करूँ तो इसकी बात सबसे बहुत ही तगड़ी डिस्प्ले क्वालिटी का यूज किया इस बार ने एंड बहुत ही आपको प्रीमियम डिस्प्ले देखने को मिलता है क्योंकि इसमें आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंच का आपको डिस्प्ले सपोर्ट देखने को मिलती है जो कि आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ ये फोन आता है। एमोलेड डिस्प्ले तो भाई वन बिलियन कलर सपोर्ट है, तो भाई इसमें आपको बहुत ही नेचुरल कलर देखने को मिलते हैं। एंड अगर ब्राइटनेस थ्रू की बात की तो आपको नौ सौ पचास नीट्स की आपको पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो भाई बहुत ही आपको ब्राइट है। ओवरऑल देखा जाए तो आपको आउटडोर इंडोर में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा। रेवोल्यूशन टाइप की बात की तो आपको एक हज़ार अस्सी पिक्सल का आपको रेवोल्यूशन सपोर्ट देखने को मिलता है। तो भाई प्रोटेक्शन वाइज भी आपको अच्छी खासी है एंड रेवोल्यूशन भी अच्छी खासी है।
एसआई ग्लास का ए जी सी आपका डी टू स्टार का आपको ग्लास देखने को मिलता है, जो कि काफी ज्यादा आपको अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी देगा। तो डिस्प्ले क्वालिटी भी जो काम किया वो काफी ज्यादा अच्छी खासी। परफॉर्मेंस की बात की बात की इसमें आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइनटी फाइव जी का प्रोसेसर लगा, जो कि आपको सिक्स नैनोमीटर पे ये फोन आता है। तो भाई नैनोमीटर काफी अच्छी खासी आपको देखने को मिलती है। सीपीयू की बात की जाए तो आपको इसमें आपको ऑक्टा कोर का सीपीयू देखने को मिलता है एंड जीपीयू आपको एड्रीनो सिक्स वन नाइन का सपोर्ट देखने को मिलता है। एंड अगर ओएस की बात की जाए इसमें आपको Android thirteen of the box आता है, तो भाई ये प्रीमियम है। साथ ही साथ देखा जाए तो कलर ओएस थर्टीन का भी आपको सपोर्ट देखने को मिलता है। तो भाई अगर प्रोसेसर क्वालिटी की बात की जाए तो आपको चीपेस्ट प्रोसेसर क्वालिटी का सपोर्ट देखने को मिलता है। रैम वेरिएंट में देखेंगे तो आपको eight GB RAM one twenty eight GB internal साथ ये फोन आता है, पर इसमें आपको वर्चुअल रैम यानी एक्सपेंडेबल रैम आपको एट जीबी रैम तक देखने को मिलता है, यानी फोन आपको टोटल सोलह जीबी रैम पे फोन रन करेगा। गेमिंग एक्सपीरियंस से बात की जाए तो अराउंड आपको एक बीजीएमआई फोर्टी एफपीएस के फ्रेम रेट पर चल जाएगा। एंड अगर गरेना फ्री फायर की बात की जाए तो आपको सिक्सटी एफपीएस पे ही देखने को मिलेगा। बहुत ज़्यादा हैवी गेमर्स के लिए फोन देखने को नहीं मिलता, क्योंकि जो इसका प्रोसेसर क्वालिटी है वो सिक्स नाइन्टी फाइव एक फाइव जी प्रोसेसर है। तो भाई सिक्स नाइन्टी फाइव थोड़ा आपको बता सकता हूँ कि पंद्रह से बीस से बाईस के हज़ार के समथिंग का ये प्रोसेसर है, जिसमें आपको हैवी गेमिंग देखने को नहीं मिल सकता। बात कर सकते कैमरे क्वालिटी की, भाई इसमें कैमरे की बात की इसमें आपको ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है, एक सौ आठ mega pixel plus two mega pixel and plus two mega pixel का आपको कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है। टू मेगा पिक्सल का इसमें आपको एक माइक्रोस्कोप देखने को मिलता है एंड टू मेगा पिक्सल आपको डेप्थ देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरे में देखा जाए तो इसमें आपको एक थर्टी टू मेगा पिक्सल का कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है। चलिए इसी फोन से कुछ फटाफट फोटोज देखते हैं। एंड दोस्तों इससे पहले बात करें कैमरा क्वालिटी की, जो प्राइमरी कैमरा से भाई बहुत ही आपको तगड़ी इमेज देखने को मिलती है, जो लाइटिंग कंडीशन है वो बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन कर रहा है। एंड ये एच डी आर फोन चल रहा है तो काफ़ी अच्छी खासी आपको इमेज देखने को मिलती है। जो इसका डायनेमिक रेंज है, जो वो फोकस लेंथ है वो बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन कर रहा है। भाई कैमरे क्वालिटी इस फोन में जो लगी है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगी है एंड काफ़ी आपको जेन्युइन इमेज देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा आपको ओवर एक्सपोज इमेज में देखने को नहीं मिलते हैं। पोर्ट्रेट शॉट की बात कीजिए, इसका मेन हाईलाइट है एक सौ आठ मेगापिक्सल, वो बहुत ही अच्छा खासा आपको वर्क करता हुआ दिखेगा। एंड कैमरे पर्पज देखा जाए तो फोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड oppo का भाई फोन है तो भाई कैमरे पे काफ़ी ज़्यादा फोकस इन लोग का रहता ही है, तो कैमरे क्वालिटी पे देखा जाए तो बहुत अच्छी खासी आपको देखने को मिलती है। मोर में देखा जाए तो आपको ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं इसी फोन के बारे में एंड अपने हिसाब से आप कस्टमाइज कर सकते हैं। साथ ही आपको एक नाइट मोड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो आपको रात में काफी अच्छी खासी आपको फोटो आपको क्लिक करके दे देगा। एंड वीडियो रिकॉर्डिंग की बात की जाए तो इसमें आपको सेवन ट्वेंटी पे टेन पे वो वीडियो रिकॉर्डिंग शूट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। सिक्सटी एफ एस यहाँ पे कम से कम तो होना चाहिए था भाई, जो वीडियो रिकॉर्डिंग काफी ज़्यादा एडवांस बना देता। तो यहाँ देखा जाए तो थोड़ी सी कमी मेरे को वीडियो रिकॉर्डिंग में देखने को मिली, बट कैमरा क्वालिटी इसकी बहुत ज़्यादा लाजवाब देखने को मिलती है। फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो 32 मेगापिक्सल जो कैमरा सेंसर है वो फ्रंट सेल्फी काफ़ी अच्छे तरीके से ले रहा है एंड बहुत अच्छी खासी आपको, आपको इमेज डिटेलिंग देखने को मिलती है। फेस डिटेलिंग जैसा कि देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से आपको डिटेलिंग देखने को मिलता है। एंड साथ अगर पोर्ट्रेट की बात की जाए तो इसका जो रेवोल्यूशन सपोर्ट है वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। बहुत ही आपको दूर तक यानी बहुत ही आपको वाइड एंगल तक पोर्ट्रेट का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो अच्छी खासी आपको पोर्ट्रेट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। वीडियो नाइट की बात है तो आपको नाइट का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो रात को ही आप अच्छी खासी फोटो सेल्फी भी ले पाएंगे। वीडियो रिकॉर्डिंग वही सेवन ट्वेंटी पे टेन पे आपको थर्टी एफपीएस की ही रिकॉर्डिंग सपोर्ट देखने को मिलती है। इवन यहाँ बता दूं जो कैमरा क्वालिटी पे काम किया वो बहुत ही अच्छी खासी कैमरा देखने को मिलती है, थोड़ी बहुत कमी देखने को मिल सकती है बस वीडियो रिकॉर्डिंग, बट अगर वीडियो रिकॉर्डिंग को स्किप किया जाए तो बहुत ही आपको प्रीमियम कैमरा देखने को मिलता है। अगर बैटरी क्वालिटी की बात की जाए चार हज़ार आठ सौ एम एच का आपको बैटरी सपोर्ट देखने को मिलती है एंड सिक्सटी सेवन what का आपको चार्जर सपोर्ट देखने को मिलता है। अराउंड ये फोर्टी फोर वाट में आपको हंड्रेड परसेंट चार्ज करके दे देगा एंड बॉक्स है तो आपको चार्जर सपोर्ट देखने को मिलता है, वो आपको एटीन वाट का ही देखने को मिलता है। नेटवर्क कनेक्टिविटी की बात की तो आपको डुअल सिम फाइव जी के साथ एक वाईफाई टू गया फाइव वो दोनों ही सपोर्ट देखने को मिलते हैं। ब्लूटूथ फाइव वन वन का सपोर्ट देखने को मिलता है एंड इसमें आपको एनएफसी का ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि आपको पेमेंट करने में काफी ज़्यादा आसान बना देगा। सिक्योरिटी पर्पस देखा है इसमें आपको डिस्प्ले पे fingerprint sensor and face lock का भी ऑप्शन देखने को मिलता है जो फोन को काफी तेजी से अनलॉक करने में मदद करेगा। एंड कुछ अगर एक्स्ट्रा फीचर की बात की जाए तो भाई इसमें आपको नोटिफिकेशन काफी अच्छे तरीके से आपको कस्टमाइज ऑप्शन देखने को मिलते हैं, काफी आपको बदला जैसा आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलता है एंड होम स्टॉक इसका काफी ज्यादा आपको नीट एंड क्लीन देखने को मिलता है। कोई भी आपको एक्स्ट्रा ऐप देखने को नहीं मिलते क्योंकि भाई एंड्रॉइड थर्टीन है एंड कलर ओएस थर्टीन है, तो भाई कोई भी आपको एक्स्ट्रा ऐप देखने को नहीं मिलेंगे इसमें। मेरे एक्सपीरियंस देखा जाए तो इस फोन को आपको बाय करना चाहिए नहीं बाय करना चाहिए। पहले बात करूँ प्राइस की तो आपको ये उनतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का आपको फ्लिपकार्ट पर देखने को मिलता है जो कि आप भाई अभी तक सेल नहीं आया, बट अगर ऑफलाइन से मिलेगा तो आपको ये अट्ठाईस हज़ार के समथिंग ये फोन आपको पड़ जाएगा। एंड इस प्राइस में देखा जाए तो फोन काफी ज़्यादा आपको प्रीमियम है। इसकी मैं सबसे बात करूंगा डिस्प्ले क्वालिटी तो काफी ज़्यादा आपको अच्छी खासी डिस्प्ले देखने को मिलती है एंड इसका कंफर्ट है वो मुझे काफी ज़्यादा इंप्रेसिव लगा है। डिजाइन बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत ज़्यादा प्रीमियम है एंड कैमरे क्वालिटी पे जो काम किया है वो बहुत ज़्यादा अच्छा खासा काम किया है। एक बात बढ़ सकता है भाई ये गेमर्स के लिए फोन नहीं बना है तो भाई गेमिंग से बहुत ज़्यादा दूर रहना, इस फोन को बाय मत करना। बट अगर गेमिंग पर्पज को स्किप कर दोगे तो फोन काफी ज़्यादा आपको प्रीमियम देखने को मिलता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं ऐसे मजेदार वीडियो के लिए, बाय बाय।